तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं photoshop. तो जिन लोगों को photoshop बिल्कुल भी नहीं आता या थोड़ा बहुत आता है, वो सिर्फ ये देखने के लिए आए कि कोई नई चीज़ सीखने को मिल जाए, तो उनका भी welcome, और जो न्यू स्टूडेंट है उनका भी welcome. तो आज हमारी पहली क्लास है, तो ये डेमो क्लास दे रहा हूँ। बहुत सारे लोग जो है एडिटिंग की तरफ आना चाह रहे थे, तो इसलिए मैंने ये क्लास रखी है कि इनको कुछ सीखने को मिल जाए। अगर आप ये photoshop सीख लेते हो तो आप अपना खुद का काम कर सकते हो, अपवर्क या फाइवर पे जाके अपनी आईडी बना के आप वहाँ पे लोगों को काम करके घर में बैठ के पैसे कमा सकते हो। तो बेसिकली इसमें क्या है कि आपको photoshop ए टू ज़ी आना चाहिए, तभी आपको काम मिलेगा। ये नहीं है कि आपको दो तीन टूल आते हैं और आप उन्हीं की मदद से क्या हो कि मैं ये काम कर लूँ, ऐसा कुछ नहीं होगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि आपको photoshop मिलेगा कहाँ से या आप डाउनलोड कहाँ से करोगे। तो सबसे पहले बेसिकली जो हमारी चीज़ है वो है photoshop का सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर आपको कोई भी सॉफ्टवेयर चाहिए हो तो आपने क्या करना है कि आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ एक वेबसाइट। आपको कोई भी सॉफ्टवेयर, जैसा कि आपको पता ही है कि photoshop का जो सॉफ्टवेयर है वो free नहीं है। जो ओल्ड वर्जन है, जो ज़ीरो सेवन वाले वर्जन है, बहुत पुराने वर्जन है, वो आपको free में मिलेंगे, लेकिन जो अब न्यू photoshop आ रहे हैं वो free में नहीं है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक वेबसाइट ओपन कर रहा हूँ जहाँ से मैं यहाँ पे photoshop को डाउनलोड करूँगा। तो यहाँ पे मैं सर्च बार में जाके लिख देता हूँ photoshop. तो यहाँ पे मेरे पास बहुत सारे photoshop आ जाएंगे, दो हज़ार उन्नीस के भी है, बीस के भी है, मास्टर कलेक्शन भी पड़ा हुआ है, यहाँ पे सी एस सिक्स पड़ा हुआ है। लेकिन आप लोगों ने जो करना है वो करना है ये पोर्टेबल। पोर्टेबल का मतलब क्या होता है कि पोर्टेबल का मतलब है कि ये आप थर्टी टू बिट पे भी इंस्टॉल कर सकते हो और सिक्सटी फोर बिट पे भी। ये बगैर इंस्टॉल किए ये आपके सिस्टम में रन कर जाता है, क्योंकि कुछ सिस्टम होते हैं छोटे होते हैं, उनमें जो है photoshop बड़ा जो है वो इंस्टॉल नहीं हो सकता। या जब या कभी ऐसा होता है कि कुछ लोगों के पास इंस्टॉल करना नहीं आता उनको और वो एरर दे जाता है, तो उनके लिए ये वाला सॉफ्टवेयर सबसे आसान है। इसमें कोई इंस्टॉल करने का इतना कोई प्रोसीजर नहीं है। इसमें सिंपल आप ओपन करोगे और आपके पास ये सॉफ्टवेयर काम करना स्टार्ट हो जाएगा। वैसे तो आपको यहाँ पे और भी सॉफ्टवेयर मिल जाएंगे photoshop के ही, जैसा कि ये सी एस थ्री, ये सबसे बेसिक है, जिसके पास पेंटियम टू या पेंटियम थ्री है वो इसको यूज़ कर सकता है, क्योंकि पेंटियम टू थ्री में ये बड़े वाले तो क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको एक मिलेगा डाउनलोड का बटन। यहाँ पे आपके पास डाउनलोड का बटन है, आपने डाउनलोड के बटन पे क्लिक कर देना है। तो डाउनलोड के बटन पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपके पास अलाउ और ब्लॉक का आएगा, आपने इसको ब्लॉक कर देना है। और मैं आपको यहाँ पे कॉर्नर पे अगर नज़र आ रहा हो तो यहाँ पे स्किप ऐड का बटन आ गया, हम स्किप ऐड पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपके पास एक पॉपअप ओपन होगा अलाउ और ब्लॉक का, तो यहाँ पे आपने अलाउ करना है। अगर आपने अलाउ ना किया तो आपके पास जो है वो डाउनलोड नहीं होगा। तो यहाँ पे हमारे पास ये सॉफ्टवेयर आ चुका है। तो हमने सिंपली क्या करना है, यहाँ पे एक साइड पे छोटा सा डाउनलोड का बटन है, इस पे डाउनलोड पे क्लिक कर लेना है और डाउनलोड ऑलवेज पे क्लिक करना है। ये हमारे पास डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इतना आसान सा सॉफ्टवेयर है ये, आपको डाउनलोड करना बता दिया और यहाँ पे ये डाउनलोड भी हो रहा है। मैं आपको इसको इंस्टॉल करने में बता देता हूँ, क्योंकि यही जो सी एस सिक्स है जो पोर्टेबल मैं आपको दे रहा हूँ, ये बहुत, ये ज़्यादातर यही यूज़ होगा और ये हर सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगा, बड़ा छोटा सिस्टम कोई भी हो सब में ये इंस्टॉल हो जाता है और विंडो का भी इशू नहीं करता। यानी कि ये ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर एरर नहीं है। बाकी आप जो करोगे जैसे 2020 आया वो तो बड़े सिस्टम पे भी थोड़े से एरर दे रहा है, तो इसीलिए मैं तो आपको यही कहूँगा कि आप ये ना देखो कि वो 2020 का सॉफ्टवेयर है 2019 का है तो उसमें ज़्यादा चीज़ें हैं, ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, बस एक दो टूल उनके ज़्यादा हैं। तो आप लोगों ने क्या करना है कि यही वाला सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लें। अगर आपको photoshop के बारे में नहीं पता, एरर से बचना चाहते हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसको ओपन कर लेता हूँ और इसको देख लेता हूँ कहाँ पे ये डाउनलोड हुआ है। मेरे पास ये पड़ा है और उसके बाद मैं फ़ोल्डर बना लेता हूँ और इसको मैं इसके अंदर लेके जाता हूँ और इसको ओपन करके इस पर राइट क्लिक करके मैं इसको एक्सट्रैक्ट हर कर दूंगा। एक्सट्रैक्ट हर आपके पास तब आएगा जब आपके पास ये विनरार सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होगा। तो ये बेसिकली हर किस हर लैपटॉप या कंप्यूटर में पहले से इंस्टॉल होता है। ये देखें यहाँ पे हमारे पास एक ही सेटअप पड़ा हुआ है, कोई इसका क्रैक का मसला नहीं होगा, कोई भी ऐसा मसला नहीं होगा कि ये दो चार दिन चल के बंद हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे सेटअप पे क्लिक करता हूँ और इंटर कर देता हूँ।
इंटर करने के बाद यहाँ पे आपने सिंपल नेक्स्ट करना है और उसके बाद वो पूछ रहा है कि आप इसको इंस्टॉल कहाँ करना चाहते हैं। मैं इसको रख लेता हूँ यहाँ पे डॉक्यूमेंट के अंदर, मैं न्यू फोल्डर बना लेता हूँ और उस पर लिख लेता हूँ photoshop. तो यहाँ पे मेरे पास photoshop का एक फ़ोल्डर बन गया। इसके अंदर डॉक्यूमेंट के अंदर मैं ओके कर देता हूँ और इसको इंस्टॉल कर देता हूँ। अगर किसी का कोई माइक का इशू है, माइक ओपन नहीं हो रहा तो वो मुझे बता सकता है, मैं उसको बता दूंगा कि मोबाइल वाले लोग जो हैं माइक कैसे ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास वो इंस्टॉल हो चुका है। मैं यहाँ पे सिंपली फिनिश पे क्लिक कर दूंगा और अब हम जाके देखेंगे ये जहाँ पर इंस्टॉल हुआ था, ये हमारा डॉक्यूमेंट रहा। इसके अंदर हमने photoshop के नाम से फोल्डर बनाया था, ये रहा photoshop, इसको ओपन करके देख लेते हैं। तो ये हमारा पड़ा हुआ है। तो हम यहाँ पे साइड पे आपके पास ये डाउनलोड, डॉक्यूमेंट, फ़ोटो इस तरह के आपके पास फोल्डर आ रहे होंगे। इसमें मैंने इसके अंदर डॉक्यूमेंट के अंदर सेव किया था। तो इसको मैं अब डबल क्लिक कर लेता हूँ और इसको ओपन करता हूँ। यस पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारा ये वाला देखो कितनी आसानी से बग़ैर किसी एरर के हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल भी हो गया और ओपन भी होगा और ये चलेगा भी, जब तक हमारी विंडो रहेगी ये तब तक चलेगा। तो ये हमारा आ गया सॉफ्टवेयर। बेसिकली हमारा जो photoshop का सॉफ्टवेयर है वो कुछ इस तरह का आपको नज़र आएगा। तो इसमें आपको बहुत सारी नई चीज़ें मिलेंगी। तो जैसे कि एक यहाँ पे नीचे विंडो ओपन हुई है, मैं इसको बंद करना चाहता हूँ तो मैं इसके साइड पे एक छोटा सा एरो का निशान है, यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे क्लोज पे क्लिक कर दूँगा, ये बंद हो जाएगी। तो किसी भी विंडो को बंद करने के लिए आपने यहाँ पे क्लिक करना है और क्लोज पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे ये देखो मैं सारी चीज़ें क्लोज करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि आपका कोई एक सॉफ्टवेयर है, हर कोई सॉफ्टवेयर को अपने लिहाज से वो तरतीब देता है, मैनेज रखता है अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में, ताकि उसको जो है काम करने में आसानी हो। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे ये ऐसे चीज़ें यहाँ पे ख़राब कर दी हैं सारी, ये देखो यहाँ पे एक हमें यही टूल नज़र आ रहा है। तो आप बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जब इस तरह का कोई मसला आ जाए तो वो क्या करते हैं, photoshop को अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल कर लेते हैं, या कोई भी ऐसा सॉफ्टवेयर जो आपके पास ख़राब हो जाए इस तरह से, तो आपने photoshop को अनइंस्टॉल नहीं करना। आपने क्या करना है कि उसके यहाँ पे जो ऊपर मेन्यू बार है उसमें आपने चेक करना है, यहाँ पे आपको कोई ना कोई ऑप्शन ऐसा मिल जाएगा जिससे आपके photoshop की सेटिंग रीसेट होती है। जैसा कि इसके अंदर है विंडो में, उसके बाद वर्क स्पेस में, और आपके पास यहाँ पे ये देखें यहाँ पे न्यूज़ वर्क स्पेस और रीसेट, डिलीट वर्क स्पेस, ये सारे आ गए। आप अपनी मर्जी का भी वर्क स्पेस बना सकते हो और आप बाय डिफ़ॉल्ट जो पहले से बना हुआ है उसको भी यूज़ कर सकते हो। मैं बाय डिफ़ॉल्ट पहले से जो बना था मैं वही यूज़ करना चाहता हूँ। मैं यहाँ पे रीसेट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैंने रीसेट पे क्लिक किया, हमारे जितने भी टूल गायब हुए थे वो सारे के सारे वापस आ गए। तो जैसा कि हमें ये नहीं चाहिए, हम इसको क्लोज़ कर देंगे। तो इतना सा काम था इसमें। और इसमें क्या है कि इसके अंदर सबसे पहले आपको टूल्स के बारे में या इसकी लेआउट के बारे में, इसके इंटरफेस के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे सबसे ऊपर जो हमारे पास यहाँ पे file, edit, image, layer type, ये जो लाइन आपको ऊपर वाली नज़र आ रही है इसको बोलते हैं टाइटल बार। तो बेसिकली क्या है कि जितने भी सॉफ्टवेयर आप कंप्यूटर पे यूज़ करोगे उनकी ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो सबकी सेम होती हैं। जैसा कि एक ये टाइटल बार हो गया, ये हर सॉफ्टवेयर में टाइटल बार मौजूद होता है। दूसरा हमारे पास है टूल बार। ये साइड पे हमारे पास जो टूल बार आ रहा है जिसके अंदर चीज़ें बनी हुई हैं, इसको हम सिलेक्ट करके अपना काम करेंगे, इसको कहते हैं टूल बार। हर सॉफ्टवेयर के अंदर अपना एक टूल बार भी होता है। टूल बार के साथ साथ आपको यहाँ पे ऊपर देख रहे होंगे, जैसे मैं किसी टूल के ऊपर क्लिक करता हूँ तो हमारी प्रॉपर्टी जो होती है जिससे हम अपने टूल को मॉडिफाई कर सकते हैं, उसमें चेंजिंग ला सकते हैं, वो ऊपर चेंज हो रही है। जो टूल के लिहाज से चेंज हो, कोई टैब चेंज हो रहा हो, उसको हम बोलेंगे प्रॉपर्टी बार, यानी कि ये इस टूल की प्रॉपर्टी है, हम इसकी मदद से इस टूल को अपनी मर्जी से काम में ले सकते हैं। तो यहाँ पे ये आप चेक करोगे हर किसी की अपनी अपनी प्रॉपर्टी है, अपना अपना वो काम करती है। और जिसको यहाँ पे टूल यूज़ करने आ गए उसको समझ लो photoshop यूज़ करना आ गया, और वो लाजमी नहीं है कि आप इस टूल, अगर कोई दूसरा बंदा इस टूल से काम कर रहा है तो आप भी इस टूल से करो। आप जो इस टूल से काम होता है वो इस टूल से भी कर सकते हो, बस आपको पता होना चाहिए कि कौन सा टूल क्या काम करता है। तो इसमें बेसिकली हमारे पास तीन चीज़ें हैं जो हमें ज़्यादा याद रखनी है, तीन या चार। एक तो इसका आपको मेन्यू बार के बारे में पता होना चाहिए, टूल बार के बारे में पता होना चाहिए, ये इस साइड वाली टूल बार होती है। उसके बाद प्रॉपर्टी बार के बारे में पता होना चाहिए। उसके बाद मेन चीज़ जो इसमें है लेयर बार, जो आपको यहाँ पे लेयर का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा। हम जो भी काम करेंगे यहाँ पे हमारे पास लेयर बाय लेयर बनता आएगा, जिससे हम अपने काम को ज़्यादा आसानी से कर सकते हैं।
<clears throat> तो अब हम क्या करते हैं यहाँ पे, सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे कोई भी फ़ाइल ओपन नहीं है, हमने कोई फ़ाइल बनानी है। फ़ाइल बनाने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको प्रैक्टिकल करने के साथ साथ आपने क्या करना है, इसको पढ़ना भी है। जैसे ही साथ साथ आप पढ़ोगे तो आपको फिर ही समझ आएगी कि इसमें इस टूल को उस टूल में बता क्या रहा है। अगर आपको सपोज किया कि आपको कोई लेक्चर आपने लिया है या आपने नहीं लिया, आपके सामने टूल पड़े हुए हैं, आपको उनके जो लोगोज बने हुए हैं उनसे देख के आपको पता चलना चाहिए कि ये काम क्या करते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पे एक वेबसाइट लिखता हूँ,
ਪੜ੍ਹੋ ਜੀ ਏਦਾਂ ਹੀ ਕਿ ਪੜ੍ਹਨੀ ਮੈਂ?
ये एक वेबसाइट है जो आप इसका यूआरएल यहाँ पे नोट कर सकते हो। इस वेबसाइट पे क्या मैंने किया हुआ है कि यहाँ पे आपको बनी बनाई चीज़ें दे दी हैं, जैसा कि यहाँ पे ये लोगोज आ रहे हैं। अगर आप इस तरह का लोगो बनाना चाहते हैं तो आप एक क्लिक करोगे आपका लोगो थ्री डी में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे लोगो ही नहीं, यहाँ पे आप अपना नाम, कोई भी ऐसी चीज़ जो आपको आसानी से ना मिल रही हो वो आपको इस सॉफ्ट इस वेब <clears throat> इस वेबसाइट के अंदर मिल जाएगी।
ਆਹਾ।
यहाँ पे फ़ोटो फ्रेम भी पड़े हुए हैं, आप देख सकते हो फ़ोटो फ्रेम है। उसके बाद यहाँ पे आपके पास यूट्यूब के चैनल आर्ट पड़े हुए हैं। यहाँ पे आपने दो क्लिक करने हैं, आपने अपना नाम लिख लेना और तस्वीर लगा देनी और आपने अपलोड कर देना। फेसबुक के कवर पड़े हुए हैं, यहाँ पे आपको मिल जाएंगे।
ਸਹੀ।
पीएनजी फाइल्स पड़ी हुई हैं। और <clears throat> हम मैं आपको दिखाना क्या चाह रहा था, यहाँ पे आप ऊपर डाउनलोड में आके देखोगे, यहाँ पे डाउनलोड में जाता हूँ तो यहाँ पे हमारे पास एक बुक पड़ी हुई है, डाउनलोड photoshop सीसी 2019। आपको 2019 की बुक urdu मीडियम में आपको पूरे इंटरनेट से नहीं मिलेगी। urdu के अंदर ये photoshop की बुक मैंने खुद लिखी हुई है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये urdu मीडियम में 2019 photoshop जो आया था 2019 के अंदर, वो उसके मुताबिक ये लिखी हुई है। तो यहाँ पे आपको ये देखें, जैसा कि मैं आपको ये देखें adobe photoshop, तो <clears throat> यहाँ पे photoshop के बारे में है सारा इसमें बताया हुआ है। यहाँ पे टूल्स के बारे में, टूल बार क्या होता है, इसमें एक एक चीज़, यानी कि थ्योरी अगर आपने करनी है तो वो आप इधर से कर सकते हो, अगर आपने प्रैक्टिकल करना है तो वो आप अपने सॉफ्टवेयर पे आके कर सकते हो। आप इधर से थ्योरी पढ़ो और उसमें देखो कि वो क्या कह रहा है, वही सारी चीज़ें आपको खुद ब खुद समझ आ जाएंगी। तो इस बुक को डाउनलोड कैसे करना है वो मैंने बता दिया। यहाँ पे ये डाउनलोड का बटन है, आप डाउनलोड कर सकते हो।
तो अब हम आ जाते हैं अपने सॉफ्टवेयर पे। तो ये हमारा सॉफ्टवेयर है। सॉफ्टवेयर में आज हम सबसे पहले स्टार्ट कहाँ से करेंगे कि हमें इसमें फ़ाइल कैसे बनानी है, यहाँ पे कोई चीज़ कैसे लेके आनी है इस सॉफ्टवेयर के अंदर। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले फ़ाइल का ऑप्शन नज़र आएगा, आपने फ़ाइल पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपके पास न्यू का है, ओपन का है और ब्राउज़र का है और यहाँ पे ओपन है और यहाँ पे और बहुत सारे ऑप्शन है। हम यूज़ करेंगे ओपन और न्यू। न्यू का मतलब है कि आपने नया काम स्टार्ट से करना है। ओपन का मतलब है आपने पहले से कोई प्रोजेक्ट कर रहे थे, उसमें आपके पास टाइम ख़त्म हो गया, आपने बंद करके रख दिया, सुबह उठे आपने यहाँ पे ओपन में जाके उस फाइल को ओपन करवा के दोबारा से वो काम आगे से स्टार्ट कर लिया। तो जैसे कि आज photoshop हमने आज इंस्टॉल किया है तो हमें क्या करना पड़ेगा, न्यू से स्टार्ट करना पड़ेगा। मैं न्यू पे क्लिक कर लेता हूँ। न्यू के अंदर हमारे पास कुछ चीज़ें हैं जिनको हमने, हमें, जिन चीज़ों का हमें पता होना लाजमी है। सबसे पहले फ़ाइल का नाम, जब भी हम काम स्टार्ट करें जो हम काम करेंगे वो उस फाइल का नाम लाजमी रखना है, ताकि अगर आपके पास ये photoshop क्रैश हो जाए या photoshop आपके पास नहीं है तो आप जो है इसको किस तरह से हैंडल कर सकते हो। तो आपको फ़ाइल या सो, उस सॉफ्टवेयर की फ़ाइल को ओपन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सिंपली उस फाइल को देखते ही पहचान जाओगे कि ये मेरी इस चीज़ की फ़ाइल थी। तो मैं सिंपली यहाँ पे टेस्ट लिख रहा हूँ। टेस्ट लिख के उसके बाद यहाँ पे आपके पास साइज़ दिए हुए हैं, आप यहाँ से साइज़ कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आप यहाँ से सिलेक्ट नहीं करना चाहते आप यहाँ से कर लो। उसके बाद जैसे कि मुझे किसी चीज़ का आइकॉन बनाना है, आइकॉन या लोगो कोई चीज़ बनाते हो तो हम क्या करते हैं उसको पिक्सल के अंदर बनाते हैं। तो पिक्सल के अंदर जो आइकॉन का जो स्टैंडर्ड साइज़ जो नॉर्मल सब लोग यूज़ करते हैं वो है 512 और इधर भी मैं 512 लिख देता हूँ। ये होती है उसकी रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन से क्या मुराद है, अगर आप 72 पिक्सल का आप रेजोल्यूशन दोगे 512 512 हाइट विड्थ के साथ तो ये हमारे पास छोटा आएगा इतना सा। ये लगा लो कि ये सेवेंटी टू पिक्सल की रेजोल्यूशन है इसकी। अगर हम इसी को 100 कर देंगे तो ये साइज तो वही रहेगा 512 हाइट 512 विड्थ, लेकिन ये साइज में बड़ा हो जाएगा। जैसा कि मैं चाह रहा हूँ कि मैं अपने बुक के ऊपर ये 512 बाय 512 का लोगो प्रिंट करवाना चाहता हूँ, उसके लिए लोगो डिज़ाइन करना है। तो मैंने क्या करना है, यहाँ पे मैं 50 कर दूंगा ताकि उसकी रेजोल्यूशन उतनी रहे जितना मैंने बुक में प्रिंट करना है। अब ये तो आ गई 50 बुक के लिए, ये मैं सिर्फ बता रहा हूँ, ये लाजमी नहीं है कि 50 ही बुक के लिए रखते हैं या किसी भी चीज़ के लिए। बाय डिफ़ॉल्ट जो 72 होती है आप 72 ही यूज़ कर सकते हो। अब मैं चाह रहा हूँ कि मैंने एक लोगो बनाना है जो मैंने एक दीवार के ऊपर प्रिंट करना है, बहुत बड़ी दीवार के ऊपर, तो उसके लिए मैं रेजोल्यूशन बढ़ा दूंगा, मैं 300 कर दूंगा ताकि अगर मैं बड़ा सारा प्रिंट भी निकालूं उसका तो वो लोगो ख़राब ना हो, वो बिल्कुल एच डी उसका प्रिंट आए, उसके पिक्सल ख़राब ना हो। तो ये रेजोल्यूशन ये काम करती है। तो बेसिकली यहाँ पे मैं 72 ही रहने देता हूँ जो पहले से थी। उसके बाद वो यहाँ पे आपको कलर पूछ रहा है कि आप कौन से कलर यूज़ करना चाहते हैं। मैं तो आपको यही कहूँगा कि आप ये लाजमी चेक कर लें, आपका आरजीबी लाजमी सिलेक्टेड हो। उसके बाद बैकग्राउंड में पूछ रहा है ट्रांसपेरेंट हो, वाइट हो, आप वाइट रख लो, बाद में आप इस इन सारी चीज़ों को बाद में भी चेंज कर सकते हो, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे मैं ये करके ओके करता हूँ तो ये हमारे पास एक फ़ाइल बनी हुई आ जाएगी। यहाँ पे ये हमारे पास एक फ़ाइल बनी आ गई, इसी साइड पे एक लेयर आ गई जिस पे लॉक लगा हुआ है, इसी साइड पे ऊपर टेस्ट के नाम से एक फ़ाइल ओपन हो गई। ये हमारे पास वर्क स्पेस आ गई जहाँ पे हमने काम करना है। तो इसको आप बड़ा छोटा ये मैं कैसे कर रहा हूँ ये आप याद कर लो, ये कर रहा हूँ कंट्रोल माइनस से छोटा हो रहा है, कंट्रोल प्लस से ये बड़ा हो रहा है, कंट्रोल ज़ीरो से आपकी स्क्रीन पे ये फिट हो जाएगा। तो इसमें सबसे पहले हमारे पास सिलेक्टेड टूल है। सिलेक्टेड टूल का क्या काम है वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो सबसे पहले मैं सिलेक्टेड टूल को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं सिलेक्ट करने लगा हूँ ये सेंटर वाले बॉक्स को। तो ये देखो मैं सेंटर वाला बॉक्स उठा रहा हूँ लेकिन यहाँ पे कोई और हिल रहा है। तो इस चीज़ को फिक्स कैसे करना है आप लोगों ने यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टी बार में देखना है, ऑटो सिलेक्ट का एक बटन है, आप यहाँ पे क्लिक करोगे। अब क्या होगा, पहले वो जो लेयर सिलेक्ट थी हमारे पास उसी को सिलेक्ट कर रहा था। अब आप जहाँ पे क्लिक करोगे वो देखो इधर से लेयर चेंज हो रही है। मैं जहाँ पे क्लिक करूँगा वहीं से यहाँ पे लेयर भी चेंज होती है। अब मैं क्या करूँगा, सेंटर वाले पे इस पे मैं क्लिक कर लेता हूँ, क्लिक करके इसको हिलाऊंगा। अब मैंने इसको हिलाना है, मैं इस पे क्लिक करूँगा, इसको हिलाऊंगा, इस पे क्लिक करूँगा, इसको हिलाऊंगा। ऑटो सेलेक्ट का मतलब है कि आप जिस चीज़ को हिलाना चाहते हो उस पर पहले एक बार क्लिक कर लो और उसको हिला लो। अगर आप ऑटो सेलेक्ट पे चेक नहीं है आपका तो आपको क्या होगा कि आप हिलाना ये वाला बॉक्स बड़ा चाह रहे हैं लेकिन हिल कोई और रहा है, तो फिर आपने क्या करना है, यहाँ पे आओगे आप इसकी आंख को बंद करके ऑन करोगे, ये कौन सी लेयर है, ये कौन सी है, ये कौन सी है, फिर आप कहोगे हाँ ये लेयर है जो मैं हिलाना चाह रहा हूँ, फिर इसको सिलेक्ट करोगे, फिर इसको उठाओगे। इससे बेहतर है कि आप ऑटो सेलेक्ट पे चेक बॉक्स लगा दो, चेक लगा दो। अब आप जिसको उठाना चाह रहे हो सिंगल क्लिक करो, उसके बाद इसको क्लिक करके माउस से जिधर मर्जी इसको ले जाओ ड्रैग एंड ड्रॉप करके।
ये है सिलेक्टेड टूल का काम। तो यहाँ पे हमारे पास चार मिनट रह गए हैं आज की मीटिंग, बस इतनी ही थी क्लास आज की। तो चार मिनट में मैं आपको ये बता देता हूँ कि अगर आप ये सीख लेते हो photoshop तो आप घर बैठ के अर्निंग कर सकते हो, इतनी अर्निंग कर सकते हो जितना एक गांव में किराने वाली दुकान वाला बंदा करता है, आप उससे चार गुना ज़्यादा अर्निंग कर सकते हो अगर आपको ये सारा कुछ photoshop, कम से कम photoshop नहीं कर सकते तो कम से कम ऑफिस सबसे आसान चीज़ है, आप ऑफिस कर लो। उसमें ऑफिस में क्या चीज़ है कि आपके पास वो एक तस्वीर देते हैं, एक पेज की तस्वीर आपने उसको टाइप करके देना है, जो सबसे कम पैसों का काम है वो भी पाँच डॉलर का है। पाँच डॉलर के अंदर आप एक पेज टाइप करके दे रहे हो, आपको टाइप करने में अगर आपकी स्पीड नहीं भी है टाइपिंग स्पीड तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट लग जाएंगे, आधा घंटा लग जाएगा। आधे घंटे में आपको पाँच डॉलर मिल रहे हैं, आपको क्या चाहिए, वो भी घर बैठे। अगर आप photoshop सीख लेते हो तो आपकी इसी तरह पे बढ़ जाएगी। अगर आप एंड्रॉयड डेवलपमेंट, वेबसाइट डेवलपमेंट इस तरह ऊपर जैसे जाते जाओगे आपकी पे जो है आपको उसके लिहाज से आपको पैसे मिलते जाएंगे। तो मैं आपको वेबसाइटें बता देता हूँ जो रियल वेबसाइटें हैं। आपको वैसे तो बहुत सारी वेबसाइटों का पता होगा, लेकिन वो क्या होते हैं कि ऑनलाइन अर्निंग के लिए लोग क्या कहते हैं कि हम ऐड देख के पैसे कमा रहे हैं, आप ऐड पे क्लिक करो, आज हमें इतनी ऐड मिल गई, हमने इतने पैसे इन्वेस्ट किए हैं। सारे फजूल काम है, कोई भी उसमें ऐसा काम नहीं है जो रियल अर्निंग दे रहा हो। लेकिन यहाँ पे दो वेबसाइटें मैं ऐसी बताऊंगा जो रियल अर्निंग देती हैं और वो पूरे वर्ल्ड में अभी तक चल रही हैं और चलती रहेंगी। जो मुझे आती है वो है अपवर्क। यहाँ पे मैं सिंपली सर्च कर लेता हूँ पहले ऑनलाइन वर्किंग, यहाँ पे देख लेते हैं। ये देखो अपवर्क, मैं आपको वैसे बता देता हूँ, यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं अपवर्क। एक तो हमारे पास ये है अपवर्क वाली, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे आप अपना अकाउंट बनाओ और आपको यहाँ पे यहाँ पे क्या होता है कि हर कोई यहाँ पे अपना काम दे भी सकता है और काम किसी से ले भी सकता है। ये आप अपने मोबाइल पे भी यूज़ कर सकते हो और अपने इधर लैपटॉप या कंप्यूटर पे भी। एक तो है हमारे पास अपवर्क, दूसरी मैं आपको बता देता हूँ, एक है फाइवर।
और तीसरी है फ्री लांसर, ये फ्रीलांसर। तो ये तीन वेबसाइटें हैं और इसमें से आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, कोई एक जो आपको समझ आ जाए। तो अगर तो आप ये सीख लेते हो तो जब हमारा photoshop ख़त्म होगा तो उसके बाद मैं इसको भी बता दूंगा कि ये आप किस तरह से यूज़ कर सकते हो, किस तरह आईडी बना सकते हो, किस तरह आईडी अप्रूव कर सकते हो। तो हमारी जो क्लास जो है, क्लास का टाइम हमारा नौ ही होगा। कल भी हम नौ बजे ही लेंगे। अगर किसी को कोई और लेना चाह रहा है तो जो लिंक आपको ईमेल में आ रहा होगा वही लिंक आप उसको सेंड कर देना, वो यहाँ पे क्लास में ज्वाइन हो जाएगा। <clears throat> तो यहाँ पे मेरे पास ओपन नहीं हो रही, यहाँ पे मैं वैसे ही आपको बता देता हूँ। जैसा कि हम यहाँ पे डिज़ाइनिंग में चले जाते हैं, यहाँ पे हम हमारा जो ये हमारा जो काम स्टार्ट, हमने जो क्लास स्टार्ट किया ये है किया है डिज़ाइनिंग की। तो डिज़ाइनिंग में यहाँ पे हम देख लेते हैं कि डिज़ाइनिंग में लोग क्या पे ले रहे हैं, भी आपको जो काम करके देंगे उसके कितने पैसे ले रहे हैं और क्या हिसाब किताब है। <clears throat> यहाँ पे ये देखो ग्राफिक डिज़ाइनिंग, और यहाँ पे ग्राफिक डिज़ाइनिंग में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कोई एक चीज़ आपको यहाँ पे, आप क्या एक चीज़ क्या, अगर आप photoshop कंप्लीट सीख लेते हो तो आप ये सारी चीज़ें कर सकते हो। मैं सिंपल लोगो डिज़ाइनिंग में जाता हूँ और देखता हूँ कि लोग एक लोगो बनाने के वो कितने पैसे ले रहे हैं। ये देखें, ये इतना सिंपल सा लोगो बनाएंगे photoshop के ऊपर और दो हज़ार रुपया ले लेंगे। ये आठ सौ ले रहा है, ये पाँच हज़ार ले रहा है, यहाँ पे एक हज़ार, सोलह हज़ार, यहाँ पे देखो एक लोगो डिज़ाइन करने का सोलह हज़ार रुपया ले रहा है।